Hello everyone, welcome to UGC NET Adda247 channel. मेरा नाम है Anshika Pandey and I welcome all of you to this session of most important PYQs of ICT. तो आज हम इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के PYQs करने वाले हैं। आज 11th जुलाई है और आज दूसरा पेपर है फेज़ 1 जुलाई सेशन वालों का। तो all the best everyone, please paper अच्छे से करके आइएगा। एंड आज हम करने वाले हैं ICT के कुछ इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। जैसा कि आपको पता है, कल जब मैंने आपको एनालिसिस पेपर करवाया है उसमें जो है PYQ से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिली है बच्चों को। जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, जिन बच्चों ने वो सॉल्व किए हैं, कॉन्सेप्ट पढ़ा है और चीज़ों को देखा है, उन्होंने ये बताया है कि हाँ, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं that has helped them a lot. And बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो रिपीटेडली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ही कॉन्सेप्ट पर आए हुए हैं। तो इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आपके लिए और इसीलिए हम लगातार आपके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर के आ रहे हैं, नए तरह के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। तो आज हम कुछ और नए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखेंगे of the of the unit ICT. So everyone get ready, live आ जाएं एंड प्लीज़ लाइक कर दे सेशन को, शेयर कर दे एंड सब्सक्राइब कर लें चैनल को UGC NET Adda247. तो पहला क्वेश्चन जो है that is which of the following file format contains exclusively the ASCII file format. अब जो ASCII format होता है that is basically your text format, ठीक है, प्लेन टेक्स्ट जो होता है that is your ASCII format. तो आपसे क्या पूछा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि आपको उन फाइल फॉर्मेट्स को जो है सिलेक्ट करना है जो कि कैसे हो, टेक्स्ट फॉर्म में हो, कैसे हो, टेक्स्ट फॉर्म में हो। तो मैंने आपको हिंट दे दी है कि ASCII का क्या मतलब होता है। ASCII file format is basically your plain text. तो अब आपको बताना है कि प्लेन टेक्स्ट कंटेनिंग जो भी फाइल होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहले आपका PDF, RTF, JPG, CSV and TXT. I'll wait for a few seconds before I reveal the answer.
चलिए फिर इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं। What should be the correct answer to this question? This is very important question. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर टू, यानी कि बी, डी एंड ई जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो क्यों हो जाएगा बी, डी, ई और क-, आपका करेक्ट आंसर? क्योंकि मैंने आपको हिंट में बताया है कि आस्की क्या होता है। ASCII file format is basically plain text format. तो अगर आप बी ऑप्शन देखें तो this is what rich text format, तो इसमें भी टेक्स्ट आ गया, ठीक है। तो आरटीएफ फाइल्स कैसी होती हैं? टेक्स्ट फॉर्म में होती हैं, ठीक है। फिर आता है आपका सीएसवी, ये क्या होता है आपके कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज, ठीक है। ये भी कैसे होते हैं आपके, ये भी जो है आपके टेक्स्ट, टेक्स्ट के फॉर्म में होते हैं, जैसे कि आपका जो एम एस एक्सेल होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, स्ट्रक्चर्ड टेबल्स बना करके कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज जो है उसे हम लिखते हैं, तो ये भी कैसा होता है, टेक्स्ट फॉर्मेट होता है। फिर टीएक्सटी तो आपको दिख ही रहा है, ये तो टेक्स्ट फाइल फॉर्मेट है ही, डॉट टीएक्सटी एक्सटेंशन जो होता है, तो आपका बी डी ई जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ से आप एलिमिनेट भी कर सकते थे, हेलो हेलो, यहाँ से आप एलिमिनेट क्या कर सकते थे, आपको पता है जेपीजी क्या होता है, JPG is your picture format, ठीक है, पिक्चर फॉर्मेट होता है। तो अगर आप सी ऑप्शन को हटाएंगे तो आपका जो है थर्ड और फोर्थ ऑप्शन जो है वो खत्म हो जाएगा। अब आपको पता है यहाँ पे आस्की का मतलब क्या होता है, प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट। तो टीएक्सटी जो है आपको सामने से दिख रहा है कि ये टेक्स्ट फॉर्मेट है, टीएक्सटी जो है वो टेक्स्ट फॉर्मेट है, तो ई तो जरूर होना चाहिए। अब आप देखिए किसमें ई है, ए फर्स्ट ऑप्शन में आपका ई जो है वो नहीं है, सिर्फ सेकेंड ऑप्शन में आपका जो है ई है। तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो एलिमिनेशन से भी अगर आप करें तो आपका सेकेंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ गए ये, या फिर मैं दोबारा समझाऊं? चलिए फिर से देख लेते हैं ये क्वेश्चन। यहाँ पे पूछा जा रहा है which of the following file format contains exclusively the ASCII file format, ठीक है। तो आस्की फाइल फॉर्मेट कैसा होता है आपका, प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट होता है, ठीक है। अब आपसे टेक्स्ट, जो टेक्स्ट वाले फॉर्मेट के क्वेश्चंस होते हैं वो पूछे जा रहे हैं। तो अब देखो जेपीजी जो है वो नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये पिक्चर फॉर्मेट होता है। आरटीएफ, आरटीएफ आपका रिच टेक्स्ट फॉर्मेट होता है, तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो बी ऑप्शन हो गया आपका। सीएसवी क्या होता है आपका, कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज जो कि टेक्स्ट के फॉर्म में होते हैं, तो डी ऑप्शन भी हो जाएगा। एंड ई ऑप्शन तो आपका टीएक्सटी लिखा ही हुआ है जो कि एक्सटेंशन है टेक्स्ट का, तो आपका ई ऑप्शन भी हो जाएगा। इसलिए आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, अ, जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा that will be answer number two, ठीक है।
Now given below are two statements. पहला है a copy of the email is sent to a CC carbon copy address and other recipients can see that address. Statement 2 कह रहा है a copy of the email is sent to a BCC blind carbon copy address but other recipients cannot see that address. बताइए इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है और कौन सा गलत है। चलिए देखते हैं इसका correct answer. So the correct answer will be answer number 1, यानी कि both statement 1 and statement 2 are true. ठीक है, तो जो, uh, CC होती है that is a copy of the email that is sent to the address and other recipients can also see it. तो कार्बन कॉपी में क्या होता है, अगर आपको किसी रेसिपिएंट और को ये जो ईमेल एड्रेस जो भी आप, अ, सॉरी जो भी आप मेल भेज रहे हैं वो आप चाहते हैं कि दूसरा इंसान भी देखे, तो आप उसे किस में रखते हैं, सीसी में रखते हैं। ठीक है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी क्या होती है, copy of the email is sent to a BCC address but other recipients can not see it. जैसा कि नाम से भी पता चल रहा है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो ब्लाइंड कार्बन कॉपी का क्या मतलब हुआ कि ये ब्लाइंड है, ब्लाइंड मतलब अदर रेसिपिएंट्स को वो नहीं दिखता है। So this is why it is known as blind carbon copy. ठीक है, good, both statement 1 and statement 2 are correct. Now, identify the correct order of the following different types of computer components ranked from slowest to fastest in terms of access time. आपसे कई बार ऐसे ये जो, अ, स्लो फास्ट वाले जो क्वेश्चंस हैं वो कई बार आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अभी आने वाले जो सेशंस हैं, आने वाले जो शिफ्ट्स हैं, उसमें भी ये इंपॉर्टेंट पॉइंट रह सकता है, इसलिए आपको ये सारी चीज़ें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए बताइए सर करेक्ट आंसर।
चलिए let's see the correct answer and the correct answer will be answer number fourth, यानी सबसे पहले जो सबसे फास्टेस्ट हो जाएगा that will be your optical drive, sorry slowest to fastest, सबसे स्लोएस्ट जो हो जाएगा that will be your optical drive, ठीक है, स्लोएस्ट। उसके बाद क्या हो जाएगा आपका, after that there will be SSD, उसके बाद आएगा आपका रैम एंड सबसे फास्टेस्ट होगा that is your computer cache. तो कैशे मेमोरी जो होती है वो वोलेटाइल होती है एंड सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट होती है, ठीक है, यहाँ पर वोलेटाइल प्लस फास्ट, ठीक है, तो ये आपका करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा। ओके, गॉट इट। तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा that will be answer number four, B D A and then C, so from slowest to fastest. Which of the following is a special type of computer virus that fills a computer system with self-replicating information? Self-replicating मतलब more and more information of same type, एक तरह का information जो है वो बार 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 आपको शो होने लगता है, ठीक है। All the very best to you, ठीक है। Clogging the system so that its operations are slowed और स्टॉप्ड, ठीक है। तो यानी कि बार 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 क्या होता है, सेल्फ रेप्लिकेशन होने लगता है, सेम इन्फॉर्मेशन आपको बार बार लोड करके दिखाने लगता है, जिससे आपका कंप्यूटर जो है वो स्लो डाउन हो जाता है और जो ऑपरेशंस हैं वो भी स्लो डाउन हो जाती हैं। तो वो कौन सा वायरस है? You welcome. Okay, let's see the correct answer. So the correct answer will be answer number three, यानी कि वर्म, ठीक, ठीक है। तो हमने जो है आपको जब मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ाए थे तो मैंने आपको टाइप्स ऑफ मालवेयर पढ़ाए थे, जिसमें मैंने आपको वर्म, ज़ॉम्बी और बाकी ट्रोजन वायरस, इन सब चीज़ों के बारे में भी, स्पाईवेयर, इन सब चीज़ों के बारे में भी बताया था। पूरा डिटेल्ड जो है आपको क्लासेस करवाई गई थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जब मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। वर्म से अभी क्वेश्चन भी आया हुआ है नाइन्थ जुलाई को, ठीक है, यस। तो आपका जो ये है फायरवॉल, ठीक है, फायरवॉल जो है ये एक तरह का प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है between the internet and what you are searching, ठीक है। तो ये तो नहीं हो सकता है, ठीक है।
ज़ॉम्बी में क्या होता है, आपका कंप्यूटर जो है वो डेड हो जाता है, ठीक है। सो your computer turns into a living, walking dead kind of, ठीक है। So it's like your computer is dead but still वो कुछ कुछ फंक्शंस करता है बट सारे फंक्शंस परफॉर्म नहीं करता है। तो जो वर्म है that is a kind of a computer virus जो क्या करता है, सेल्फ रेप्लिकेटिंग इंफॉर्मेशन आपको शो करता है और जो है आपके जो कंप्यूटर के ऑपरेशंस हैं उनको क्या करता है, स्लो डाउन कर देता है। ये क्वेश्चन आपसे अभी जो शिफ्ट आई थी उसमें वर्म का आपको फुल फॉर्म पूछा गया था, तो that was, uh, write, uh, write once read many, so that was worm का full form. But worm is also a kind of computer virus. तो आपसे हो सकता है कि कंप्यूटर वायरस पे, ट्रोजन वायरस पे आपसे क्वेश्चन आया था, तो हो सकता है कि आपसे इस, अ, जो, जो भी शिफ्ट आगे आने वाले जो भी पेपर्स हैं उसमें आपको वर्म से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो प्लीज़ आप जो है टाइप्स ऑफ मालवेयर जो है कंप्यूटर्स के वो ज़रूर पढ़ करके जाएं, ठीक है ना। Software programs permanently stored in ROM are called malware. Statement 2 है the use of internet, cell phones और other devices to send और post content intended to hurt और embarrass another person is called cyber bullying. अब आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। Okay, let's see the correct answer. So the correct answer will be answer number 4, यानी statement 1 is false but statement 2 will be true, ठीक है। क्यों? अब मालवेयर जो है वो आपके रोम में परमानेंटली स्टोर्ड सॉफ्टवेयर प्रोग्राम नहीं है। मालवेयर जो है वो जो है आपके कंप्यूटर की एक, अ, लाइक जो आपके कंप्यूटर को स्लो डाउन कर देता है वैसा प्रोग्राम है, ठीक है। And that comes when you are actually surfing on the internet. तो ये इंटरनेट, अ, इंड्यूस्ड प्रोग्राम्स हैं। मालवेयर जो है you do not, uh, install those things in your computer. आप जानबूझ करके अपने कंप्यूटर को ऐसी चीज़ों से लैश नहीं करेंगे जो आपके कंप्यूटर को स्लो डाउन करता है। आप जानबूझ के ये नहीं कहेंगे कि हमारे कंप्यूटर में मैं वायरस स्टोर कर लेता हूँ या फिर कोई भी मालवेयर स्टोर कर लेता हूँ। तो जो स्टेटमेंट 1 है that is false, but statement 2 is कि the use of the internet, cell phones और other devices to send और post content Intended to hurt और एम्बेरस अनदर पर्सन, उसे हम क्या कहते हैं? साइबर बुलिंग। साइबर बुलिंग के केसेस बहुत ज़्यादा होते हैं इंटरनेट पे, इंटरनेट ट्रोलिंग एंड एवरीथिंग। तो उसको लेकर के बहुत सारे, अ, जो है साइबर बुलिंग सेल्स भी बने हुए हैं जहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं। एंड अगर आप दूसरों को हर्ट कर रहे हैं इंटरनेट पे, एम्बेरस कर रहे हैं, अ, जो है, अ, डिफरेंट टाइप ऑफ, अ, पोस्ट भेज रहे हैं जो कि in a way is offensive to that person, तो उसे हम कलेक्टिवली क्या कहते हैं? साइबर बुलिंग कहते हैं। ठीक है, तो आपका जो फोर्थ स्टेटमेंट है that will be correct answer. With respect to computers, which of the following group consist of volatile memory only? कौन सा ऐसा है जो कि volatile in nature है? ये सारे क्वेश्चंस बहुत ही बार, कई बार रिपीट करके आपके एग्जाम में आते हैं। तो कौन सी मेमोरी वोलेटाइल है, कौन सी नॉन वोलेटाइल है, ये सारी चीज़ें भी जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ाए थे तो उसमें रैम और रोम के बीच में डिफरेंस भी बताया था और ये भी बताया था कि कौन सी मेमोरी जो होती है वोलेटाइल इन नेचर होती है, कौन सी नॉन वोलेटाइल इन नेचर होती है। तो अब आप अगर वो आपने क्लास देखी होगी और आपने पढ़ा होगा तो आप ये आंसर आराम से कर लेंगे। Okay, so let's see the correct answer and the correct answer will be answer number third, यानी कि रैम एंड कैशे जो होता है, कैशे मेमोरी अभी हमने क्वेश्चन किया है कि फास्टेस्ट मेमोरी होती है और मैंने आपको बताया भी है कि वो वोलेटाइल इन नेचर होती है, तो कैशे तो होगा ही, और रैम रैंडम एक्सेस मेमोरी जो होती है that is also your, uh, volatile memory. तो कैशे और रैम जो है वो वोलेटाइल हो जाएगा। ठीक है, रोम जो है वो आपका नॉन वोलेटाइल होता है। ठीक है, तो जहां पे भी रोम है वो तो हट जाएगा, तो फोर्थ और सेकंड ऑप्शन आपका हट जाएगा। ठीक है, अब पेन ड्राइव कैसी चीज है? पेन ड्राइव आपकी मेमोरी नहीं है, एक स्टोरेज डिवाइस है। ठीक है, एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस है ये, तो ये मेमोरी तो है नहीं, तो पेन ड्राइव जहाँ जो पेन ड्राइव है रैम के साथ पेन ड्राइव आया है तो वो भी जो है आपका ऑप्शन नंबर वन भी कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आपके पास करेक्ट आंसर क्या बचेगा? रैम एंड कैशे मेमोरी। ठीक है, yes, good. Now, USB drives are also known as flash drives. Devices used by banks to automatically read those unusual numbers on the bottom of the checks and deposit slips is known as MICR. बताइए, चलिए देखते हैं इसका correct answer. And the correct answer will be answer number 1, यानी both statement 1 and statement 2 are true. तो यूएसबी ड्राइव जो होती हैं, फ्लैश ड्राइव्स होती हैं, अ, जब मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म्स बताए थे आईसीटी में कि ऐसे टर्म्स जो आपको जानने ज़रूरी हैं, बेसिक्स ऑफ एक्चुअली कंप्यूटर, तो उसमें मैंने आपको फ्लैश ड्राइव्स के बारे में भी बताया था। तो फ्लैश ड्राइव्स क्या होते हैं, ये बहुत ही फास्टेस्ट ड्राइव्स होते हैं, लाइक उनका जो स्टोरेज है, स्टोरेज कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए आप उसे क्या कहते हैं, फ्लैश ड्राइव कहते हैं। अ, मतलब अनइमेजिनेबल स्टोरेज होता है इसमें, ठीक है, बहुत ज़्यादा मतलब हाई स्टोरेज होता है, ठीक है, तो इसे आप क्या कहते हैं, फ्लैश ड्राइव कहते हैं। And USB drives are one of the flash drives, तो यूएसबी ड्राइव्स को भी आप क्या कहते हैं, फ्लैश ड्राइव्स, फ्लैश ड्राइव्स कहते हैं। और जो भी बैंक्स में जो चेक्स डिपॉजिट होते हैं, जो, अ, जो है वो नंबर्स जो, अ, जो बॉटम ऑफ द चेक्स पे होते हैं जिसे रिकॉग्नाइज कर लिया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, एम आई सी आर कहते हैं, मतलब मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। इसका फुल फॉर्म क्या है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। तो ये कैरेक्टर जो है, जो नंबर्स हैं, उसे रिकॉग्नाइज कर लेता है, ठीक है। तो जो डिवाइस यूज्ड बाय बैंक्स, ये जो डिवाइस है M I C R magnetic ink character recognition, वो एक डिवाइस है जो कि बैंक्स यूज करते हैं so that they can automatically read the numbers that are written on the bottom of the cheques और एनी काइंड ऑफ अ पेपर जहाँ पे इस तरह के अनयूजुअल नंबर्स लिखे होते हैं, उसे डिटेक्ट करने के लिए जो डिवाइस जो भी, अ, यूज होती है, that is your M I C R, that is magnetic ink character recognition, ठीक है, okay. Identify the correct order of the following Intel processors in the decreasing order of speed, ठीक है। जो आपके इंटेल प्रोसेसर्स आते हैं उसको आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ स्पीड में जो है अरेंज करना है, यानी फास्टेस्ट टू स्लोएस्ट, यानी आपको फास्टेस्ट से कहाँ जाना है, स्लोएस्ट की तरफ जाकर आपको इसे अरेंज करना है। करिए अरेंज।
चलिए देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। And the correct answer will be answer number 2। ठीक है, यानी क्या हो जाएगा आपका C D A and B, यानी सबसे जो, अ, स्लोएस्ट है that is your dual core, उसके बाद आता है आपका पेंटियम थर्ड, उसके बाद आता है आपका, अ, 80486 and then there is 8085। तो ये हो जाएगा, अ, जो correct order of Intel processors in the decreasing order of speed. ठीक है, तो फास्टेस्ट से आपको स्लोएस्ट की तरफ जाना था, तो जो सबसे फास्टेस्ट है that will be your, uh, dual core, उसके बाद आएगा आपका पेंटियम थर्ड, उसके बाद आ जाएगा आपका 80486 एंड जो, जो, जो लास्ट होगा that will be your 8085। ठीक है, अभी जो है, अ, कौन सा सबसे फास्टेस्ट है जो इंटेल, इंटेल का प्रोसेसर है अभी जो टॉप पे है वो कौन सा है? Let me know in the comment section everyone. चलिए, with respect to computers which of the following are random access storage devices. चलिए देखते हैं इसका correct answer and the correct answer will be answer number third. ठीक है, तो क्या हो जाएगा correct answer B, C and D. तो आपका hard disk, pen drive and CD ROM, ये जो है वो क्या हो जाएँगे आपके रैंडम एक्सेस स्टोरेज डिवाइस। ठीक है, तो hard disk, pen drive and CD ROM will be your random access storage device. ठीक है, तो बी, सी एंड डी जो है वो आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। ओके, चलिए, Given below are two statements, one is labeled as assertion and the other is labeled as reason. तो assertion क्या कह रहा है आपका, modern and ICT based teaching support. अब आप देखिए ICT का एप्लीकेशन टीचिंग में जो है उससे क्वेश्चंस आ जाते हैं। So modern and ICT based teaching support requires some technical knowledge on part of the teacher and the learner. यानी टीचर और लर्नर दोनों को ही कुछ टेक्निकल नॉलेज होनी चाहिए। रीजन है both teachers and learners have to be provided orientation in use of various support tools and techniques in an intelligent way. तो आपको करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का बताना है। So the correct answer will be answer number 1. ठीक है, so both A and R are true and R is the correct explanation of A. ठीक है, तो जो भी मॉडर्न और आईसीटी बेस्ड टीचिंग है, जाहिर सी बात है कि वो मॉडर्न है, ठीक है, और टेक्नोलॉजी से लैच्ड है, तो क्या होना चाहिए यहाँ पर, कुछ टेक्निकल नॉलेज जो है, अ, होनी चाहिए on the part of teacher as well as, as well as on the part of the learner, यानी दोनों को कुछ ना कुछ टेक्निकलिटी पता होनी चाहिए। Second is both teachers and learners have to be provided orientation, यानी कि एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम करवाना चाहिए ताकि ये पता चल सके कि जो आपके वेरियस सपोर्ट टूल्स हैं कंप्यूटर से रिलेटेड और टेक्निक्स हैं उन्हें बताया जा सके in an intelligent and efficient manner. ठीक है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा answer number 1। When computer is switched on the BIOS is loaded from, ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। बताइए इसका करेक्ट आंसर।
चलिए देखते हैं इसका correct answer, and the correct answer will be answer number third. ठीक है, क्या हो जाएगा? Correct answer will be answer number third. तो when the computer is switched on, the BIOS यानी बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो है वो कहाँ से लोड होता है? वो रोम से यूज हो, लोड होता है, यानी रीड ओनली मेमोरी से। क्योंकि ये कैसी मेमोरी है? ये आपकी नॉन वोलेटाइल मेमोरी है। तो जो चीज़ें आपको दिख रही हैं इसका मतलब है कि जो आपका कंप्यूटर है वो लोड रोम ही कर रहा है। अदरवाइज रैम कैसी होती है आपकी? रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है जो कि वोलेटाइल इन नेचर होती है। As soon as a computer is switched off वो मेमोरी जो है वो डिलीट हो जाती है, that is not stored. But जो रोम होता है वो जो है एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है, इस वजह से वो चीज़ों को स्टोर करके रखती है। तो जब आपका बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो है अगर उसे लोड होना है तो वो कहाँ से लोड होगा? It will be loaded through the ROM. ठीक है, okay, next question, which of the following are popular software apps used for conducting online conferences? तो अभी आपका जो वीडियो कॉन्फ्रेंसेस, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है उससे भी क्वेश्चन आया था, तो that makes this question very important to you, क्योंकि जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से, ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसिंग से भी अभी 9 जुलाई के शिफ्ट में भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ठीक है, बताइए इसका आंसर। हम्म, देखिए इसका करेक्ट आंसर। चलिए, and the correct answer will be answer number 1, यानी A B and D only. ठीक है, तो big blue button, Zoom and जो है आपका माइक्रोसॉफ्ट टीम्स, ये जो है आपके हो जाएंगे पॉपुलर ऐप्स जो कि ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसेस करवाने के लिए यूज होते हैं। ठीक है, तो बी तो आपका जरूर होगा, जूम तो सबको ही पता है, तो आप थर्ड और फोर्थ ऑप्शन को एलिमिनेट भी करके यहाँ पर आंसर जो है वो फाइंड कर सकते थे। ठीक है, चलिए, which one of the following is a part of the processor? Processor का पार्ट क्या है? Address bus, cache memory, control unit या फिर डेटा बस।
चलिए देखते हैं इसका correct answer, and the correct answer will be answer number 3। ठीक है, तो जो कंट्रोल यूनिट है वो हो जाएगा आपका पार्ट ऑफ द प्रोसेसर। ठीक है, तो जो प्रोसेसर का पार्ट है यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू, ये भी क्वेश्चन जो है वो रिपीटेडली आता रहता है, उसमें उसका जो पार्ट है that is your control unit. Cache तो मेमोरी हो गई आपकी, एड्रेस बस और डेटा बस क्या है आपका, ये डेटा ट्रांसफरेंस का मीडियम है। ठीक है, या ये क्या करते हैं, डेटा ट्रांसफर करते हैं। तो जो पार्ट ऑफ द प्रोसेसर है दैट इज कंट्रोल यूनिट। तो जो एड्रेस बस और कंट्रोल, अ, डेटा बस है ये, अ, सीपीयू और मेमोरी के बीच में क्या करते हैं और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के बीच में क्या करते हैं, डेटा को ट्रांसफर करते हैं। ठीक है, तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा that will be answer number 3, control unit. हमने कई बार एड्रेस बस, डेटा बस, इसके बारे में मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में भी बताया हुआ है। ठीक है, कैश मेमोरी के बारे में हम बार-बार बात कर ही रहे हैं। तो आप देखो रिपीटेडली आपके पास ट्विस्ट एंड टर्न करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही क्वेश्चंस आते हैं। So it's very important that you solve the previous year questions. ठीक है, now given below are two statements regarding, regarding the hard disk drive. पहला कह रहा है hard disk drive use circular platters coated in magnetic material. Statement 2 कह रहा है access to data is faster than with RAM.
Hmm. And the correct answer will be answer number fourth, यानी statement 1 is true but statement 2 is false. ठीक है, तो access to data is faster than with RAM जो है वो आपका स्टेटमेंट 2 जो है वो करेक्ट हो, सॉरी फॉल्स हो जाएगा। और uh, जो आपका एच डी डी है यानी हार्ड डिस्क ड्राइव है वो क्या करता है, वो यूज करता है platters coated in magnetic material. तो मैग्नेटिक टेप्स, मैग्नेटिक मटेरियल जो है उसको यूज करके जो है हार्ड डिस्क ड्राइव आपका स्टोरेज करता है। और क्या होता है हार्ड डिस्क ड्राइव में, ये कैसा होता है, वोलेटाइल होता है या नॉन या नॉन वोलेटाइल होता है? ये भी नॉन वोलेटाइल होता है। इसका क्या मतलब हुआ कि वेनेवर जो भी आप यहाँ पर इंफॉर्मेशन स्टोर करते हो वो आपका कंप्यूटर जो टर्न ऑफ हो जाता है उसके बाद भी रहता है। और अगर हम फास्टेस्ट डेटा की बात करें तो जो रैम होता है, जो भी मेमोरी वोलेटाइल होगी, ठीक है, वो उतनी ही ज़्यादा फास्ट होगी। ठीक है, तो more the volatile the memory is more it will be faster. जैसे कैशे मेमोरी भी फास्टेस्ट होती है, हमने फास्टेस्ट की बात की है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका रैम की जगह क्या होना चाहिए था, रोम होना चाहिए था। ठीक है, चलिए सॉरी, हाँ, तो अगर आप डेटा को एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है, तो डेटा एक्सेस अगर कर रहे हैं तो आप रोम से जो है, या फिर रोम अगर आप कह, कह लो या फिर कैशे जो है उससे जो है आप एक्सेस कर सकते हो डेटा को फास्टर देन विथ रैम। ठीक है, Which of the following statements regarding modems are correct? Modem से रिलेटेड कौन सा करेक्ट हो जाएगा? It is used to convert digital data into analog data. It also converts analog data into digital data. Sends the data packet to specific address, या फिर inspects data packets received over the internet. Hmm. Correct answer will be answer number 1, यानी ए एंड बी ओनली। ठीक है, तो सिर्फ ए और बी जो है वो करेक्ट है अबाउट मॉडम, यानी ये क्या करता है, डिजिटल डेटा को एनालॉग डेटा में और एनालॉग डेटा को डिजिटल डेटा में कन्वर्ट करता है। ठीक है, so from digital to analog and from analog to digital.
ठीक है, ये हो जाता है आपका फंक्शन ऑफ मॉडेम। तो आपसे इस पर मे बी क्वेश्चन आ जाए what is the main function of the modem. ठीक है, what is anti spyware software? Spyware जो है भी that is also a kind of a malware. ठीक है, तो एंटी स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर क्या होता है? It is that it checks files before they are loaded on a computer. It detects and removes programs installed illegally on a user's computer system, uh, makes the file non-readable, manages the data traffic. अब ये एंटी है मतलब ये एक तरह से कुछ प्रोटेक्शन का काम करेगा from spyware, from the spyware. ठीक है, और जो भी आपके मालवेयर्स हैं जो कंप्यूटर में आ गए हैं। ठीक है, तो अगर ये एंटी स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर है यानी कि ये कुछ ऐसा करेगा जिससे जो स्पाईवेयर है आपके कंप्यूटर में उससे आप बच सकें। तो अब बताइए कौन सा करेक्ट आंसर होगा। चलिए देखते हैं correct answer, and the correct answer will be answer number 2, यानी it detect and removes programs installed illegally on users computer system. ठीक है, तो ये एंटी स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर है, इसलिए क्या करता है कि अगर यूजर के कंप्यूटर में कोई भी जो है सॉफ्टवेयर या फिर प्रोग्राम इलीगली इंस्टॉल हो गया है जो कि कंप्यूटर को इन अ वे हार्म करेगा, जो प्रोग्राम से उनको स्लो डाउन कर देगा, तो आप क्या, तो क्या होता है फिर वो एंटी स्पाईवेयर का बेसिक फंक्शन हो जाता है। ठीक है, Which of the following statements about antivirus software are correct? तो वायरस पे जो है आपसे क्वेश्चंस आ चुके हैं, सो मे बी आपसे अब एंटीवायरस पे भी क्वेश्चंस आ जाएं, तो ये सारी चीज़ें भी जो हैं वो पढ़ करके जाएं। तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर जो है उसके बारे में क्या करेक्ट है? पहला है कि ये प्रोग्राम फाइल्स होती हैं, प्रॉब्लम फाइल्स या प्रोग्राम होते हैं जो कि are quarantine and can be automatically removed. ठीक है, इसे आप ऑटोमेटिकली रिमूव कर सकते हैं। सेकंड कह रहा है it checks all files before being loaded और रन। ठीक है, यानी जो भी आपका कंप्यूटर है, जो भी फाइल है उसको लोड या रन करने से पहले एक स्मूथ चेकअप करता है। सी कह रहा है it uses a database to identify potential risk, यानी अगर किसी फाइल से या फिर किसी जो इंटरनेट पे आप जो भी सर्व कर रहे हैं, जो भी आप वेबसाइट्स यूज़ कर रहे हैं, अगर वहाँ से आपको कुछ पोटेंशियल रिस्क दिखता है तो जो है उसे आइडेंटिफाई करके आपको वार्निंग देता है। डी क्या कहता है, ये डेटा ऑथेंटिसिटी यानी जो भी डेटा है उसको ऑथेंटिक बनाने के लिए यूज होता है। ऑथेंटिक मतलब करेक्ट, सही।
चलिए देखते हैं इसका correct answer. And the correct answer will be answer number one, यानी ए बी एंड सी। ठीक है, तो ये क्या करता है, ये चेक करता है all the files before being loaded और रन। ये एक डेटाबेस यूज करता है जिससे वो पोटेंशियल रिस्क को आपके चेक कर देता है। यहाँ पे जो प्रॉब्लम फाइल्स या फिर programs are quarantined and can be automatically removed, यानी कि अगर आप जो है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को यूज़ कर रहे हैं अपने कंप्यूटर में, तो जो भी प्रॉब्लम फाइल्स या प्रोग्राम्स है जो कि लगता है उस सॉफ्टवेयर को कि आपके कंप्यूटर को हार्म करेगा, उसको क्या करता है, ऑटोमेटिकली क्वारंटीन कर देता है, यानी छुपा देता है, और क्या करता है उसे फिर रिमूव कर देता है। तो आपको जो है वो एक्सेस नहीं करने देता है ऐसे फाइल्स को जो कि प्रॉब्लमेटिक होती हैं। ठीक है, Uh, the Trojan horses is a software that gathers information by, uh, monitoring are malicious programs often disguised as legitimate software। मतलब कि ये एक, uh, जो है गलत प्रोग्राम्स होते हैं, गंदे प्रोग्राम्स होते हैं जो कि अपने आप को एक अच्छे और सही सॉफ्टवेयर या फिर सही प्रोग्राम के तरह दिखाने की कोशिश करते हैं। थर्ड कह रहा है viruses that can replicate themselves, वो वायरस जो अपने आप में सेल्फ रेप्लिकेटिंग होते हैं, या फिर ये search automatically for an item on the internet. ठीक है, तो ट्रोजन हॉर्स क्या होते हैं, जो इंटरनेट है उस पर जो है किसी भी, अ, आइटम को ऑटोमेटिकली जो है वो सर्च करते हैं। कौन सा होगा करेक्ट आंसर? चलिए देखते हैं correct answer. So the correct answer will be answer number two, यानी कि ये कैसे है, एक मैलिशियस प्रोग्राम है जो कि अपने आप को सही दिखाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, रेप्लिकेट वाला हमने देख लिया था, वो वर्म होता है, तो वर्म जो था वो था सेल्फ रेप्लिकेटिंग। ठीक है, ये कुछ सर्च नहीं करता है। Trojan horse is the most deadly computer virus, जो कि सबसे ज़्यादा हार्मफुल होता है आपके कंप्यूटर के लिए, क्योंकि ये ऐसा दिखाएगा आपको जैसे जो भी आप प्रोग्राम या फाइल देख रहे हैं वो बहुत ही अच्छी और सही है, बट इन रियलिटी वो आपके कंप्यूटर को हार्म करने वाली वायरस कंटेनिंग फाइल होती है। तो इसलिए जो, जो ट्रोजन हॉर्स होते हैं वो कौन से, अ, वायरस होते हैं, वो ऐसे मैलिशियस प्रोग्राम्स या वायरस होते हैं जो कि अपने आप को एक लेजिटिमेट या फिर सही सॉफ्टवेयर प्रोग्राम की तरह अपने सा-, आपके सामने रिप्रेजेंट करते हैं, बट एक्चुअल में कैसे होते हैं वो बहुत ही मैलिशियस और डिस-, डिस्टर्बिंग और डिस्ट्रक्टिंग होते हैं for your computer programs and systems. ठीक है, Okay, thank you very much everyone uh, for joining me in this session. Uh, please do like, share and subscribe to UGC NET Adda247 channel. We will be bringing more such previous year questions that will boost up your exam preparation. So please uh, join with us, come with us live and study with us. More importantly, please do not forget to like, share and subscribe. चलिए ठीक है, फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Till then take care, bye bye and all the very best to all of you जिसका आज एग्जाम है और जिनका कल भी एग्जाम है। All the very best to all of you. चलिए टेक केयर, बाय।